हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Trusthi ka kitchen's में। आज हम आपको बताएंगे कि आप अपने बालों को कैसे लंबा कर सकते हैं, वो भी एक ही रात में। आपके बाल इतने लंबे हो जाएंगे। इस टिप्स को अपनाने के बाद फ्रेंड्स आपके बाल आपको बार-बार कटवाने पड़ेंगे, इतने शाइनिंग वाले हो जाएंगे और इतने मजबूत हो जाएंगे और साथ में बहुत ही ज़्यादा लंबे हो जाएंगे। हम घर की कुछ बनी हुई नेचुरल चीज़ों से हम इस टिप्स को बनाएंगे, यानी इस रेमेडी को बनाएंगे और बनाने के बाद आप लगाओगे तो आपको हफ्ते में ही बहुत ज़्यादा फ़र्क नज़र आए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए इस रेमेडी को हम बना लेते हैं। अगर video अच्छा लगे, यूज़फुल लगे तो फ्रेंड्स एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, इस टिप्स को बनाने के लिए हमने लिया है एक बर्तन और बर्तन में डालेंगे हम दो गिलास पानी। जितने हमारे बालों की लंबाई है उतना हम पानी डाल देते हैं, क्योंकि दो गिलास पानी डाला है तो उबल जाएगा, तब ये एक ही गिलास बचेगा। और इसमें हम डालेंगे साथ ही चाय पत्ती, जो हमारे घर पर बहुत ही आसानी से मिल जाती है। और साथ ही में हम डालेंगे इसमें कड़ी पत्ते। ये हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, इससे बाल टूटना झड़ना बंद होता है और साथ ही में बालों पे बहुत ही अच्छी शाइनिंग आती है। यहाँ पर फ्रेंड्स हमने चाय पत्ती और करी पत्ते को डाल दिए हैं और अब इसको लेकर चलते हैं गैस के ऊपर। यहाँ पर हमने गैस ऑन किया है और इस बर्तन को हमने रख दिया गैस के ऊपर। अब इसका गैस का फ्लेम है जो फुल कर देंगे और इसको दो या पाँच मिनट तक हम इसको पकने देंगे, जब तक इसका उबल कर पानी जितना हमने डाला था, यानी दो गिलास पानी डाला था, आधा पानी न रह जाए, यानी एक गिलास पानी रह जाएगा, तब तक हम इसको उबालेंगे। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हमें उबालना है और ये हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है। अगर आपके बाल वाइट हो गए हैं तो आपके बाल ब्लैक होने लग जाएंगे और साथ ही में बाल इतने लंबे और घने हो जाएंगे कि आप खुद देखकर चौंक जाएंगे। इस रेमेडी का यूज़ हमें हफ्ते में दो बार करना है। इससे बाल इतने शाइनिंग मारेंगे और इतने ही लंबे होएंगे, साथ में बहुत ज़्यादा जड़ से मजबूत भी हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर पानी बॉईल होने लग गया है और अब इसको हम इस तरीके से बर्तन को हिलाकर अच्छे से बॉईल कर लेते हैं और बॉईल होने पर हम गैस को कर देंगे ऑफ, क्योंकि चाय पत्ती ने इतना अच्छा कलर दे दिया है और साथ ही में करी पत्ते भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे से बॉईल हो गए हैं। तो यहाँ पर हमने गैस ऑफ कर दिया है और अब इसको 10 से 15 मिनट ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर पानी अच्छे से ठंडा हो गया है। अब हमें क्या करना है, हमें लेना है एक कटोरी और कटोरी के साथ ही हम लेंगे एक छलनी और इस पानी को हम छलनी से छन लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप इस पानी का कलर देखिए, ये बहुत ही अच्छा रिएक्ट करता है हमारे बालों पर। ऐसे लगेगा कोई कलर किया हो, क्योंकि बालों में बहुत ज़्यादा अच्छी शाइनिंग आएगी इस पानी से। तो आप देख सकते हो बिल्कुल मेहंदी जैसा कलर हो गया है इससे। साथ ही आपको बाल बढ़ते हुए भी बहुत ज़्यादा जल्दी नज़र आएंगे।
अब हम एक चम्मच लेकर इस लिक्विड को अच्छे से मिला लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मिलाने के बाद हम इसमें एक आइटम और डालते हैं। तो फ्रेंड्स, वो डालेंगे हम शैम्पू। आप कोई भी ब्रांड का शैम्पू यूज़ करते हो तो वो शैम्पू डाल सकते हो। हम यहाँ पर डालेंगे सनसिल्क शैम्पू। तो हम यहाँ पर इस शैम्पू को कटिंग करके और इस लिक्विड के अंदर डाल देते हैं। फ्रेंड्स, आप जो भी ब्रांड का शैम्पू यूज़ करते हो आप वो शैम्पू डाल दीजिए। तो अब हमें इस शैम्पू को डालकर अच्छे से चम्मच से मिला लेना है और मिलाने के बाद अपने बालों पर अप्लाई करना है। यहाँ पर हम बताते हैं फ्रेंड्स कि आपको अप्लाई कितने टाइम तक करना है और कैसे बाल धोने हैं। अगर आप चाहते हो फ्रेंड्स तो इसको 10 मिनट पहले अपने बालों पर लगा सकते हो, वरना हम नॉर्मल जैसे शैम्पू से अपने बाल को वॉश करते हैं तो इस पानी से हमें अपने बालों को वॉश करना है। तो फ्रेंड्स, ये चाय का पानी और करी पत्ते और शैम्पू इतना अच्छा रिएक्ट देगा हमारे बालों पर कि हमारे बाल लंबे, घने और काले शाइनिंग वाले अच्छे से मजबूत हो जाएंगे। और हमें इस तरीके से अपने बालों पे मसाज करनी है। अगर आप 10 मिनट पहले चाहते हो बालों पे मालिश करना यानी मसाज करना तो आपको इस तरीके से करना है, वरना हम जैसे नॉर्मल पानी से हमारा शैम्पू से बाल धोते हैं तो उस तरीके से हमें धो लेने हैं। धोने के बाद आप तेल लगाना चाहते हो तो लगा लेना, वरना मत लगाना। इससे हमारे बालों पर कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। आप बेफिक्र इसको लगा सकते हो और लगाने के बाद आपको हफ्ते या दो हफ्ते में बहुत ज़्यादा फ़र्क नज़र आएगा। I hope कि आज की video बहुत ज़्यादा यूज़फुल लगी है। अगर आपको यूज़फुल लगती है तो इस video को लाइक कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you for watching.